दोस्तों जीवन में छोटी छोटी बातें बड़े महत्तुकी होती है और कई बार ये मुनुश्य के चरित्र उसके व्योहार और आच्रन के विशय में बहुत कुछ कह जाती है आई आपको एक घटना सुनाता हूँ सौमी विवेकानन्द की आदत थी कि जब भी वो कहीं बाहर जाते थे अपने गुरु रामकरश्न परमहंस की आग्या और आशिरवाद अवश्य प्राप्त करते थे रामकरश्न परमहंस के निधन के बाद सौमी विवेकानन्द पहली बार अमेरिका जा रहे थे इसके लिए उन्होंने सौमी परमहंस की पतनी माशारदा से आशिरवाद प्राप्त करने की सोची उन्होंने माशारदा से कहा हे मा मैं विश्यो में भारतिय संस्क्रती, धर्म और रीत रिवाजों का प्रसार करना चाहता हूँ इसके लिए मैं अमेरिका जा रहा हूँ अता मुझे अपका आशिरवाद चाहिए जिससे मैं अपने कारे में सफल हो सकूँ माशारदा ने विवेका नंद को सर से पाउं तक देखा और कहा मैं सोच कर तुम्हें बताऊंगी विवेका नंद अचंबित हुए मा ने ऐसा क्यों कहा? स्वामी विवेका नंद ने पुनह कहा हे मा, मैं यहां किवल आपका आशिरवाद प्राप्त करने आया हूँ करपे अपना आशिरवाद मुझे प्रदान करें मा शारदा ने पुनह कहा मैं इस विशे पर विचार करूँगी अब विवेका नंद बहुत असमंजस में पड़ गये उन्होंने सोचा मैं तो शालीन तावस इनका अशिरवाद मांग रहा तो इन्हें दिक्कत क्या है कितनी हितकचाहट क्यों कहीं ऐसा तो नहीं कि मा ये ना चाहती हूँ कि मैं अमेरिका जाओ विवेका नंद का दिमाग उलजुनों में फस गया इसी बीच माशारदा ने कहा बेटा वो चाकू वहाँ पड़ा है उसे उठा कर देना विवेका नंद ने वो चाकू उठा कर माशारदा को दे दिया चाकू प्राप्ट करने के बाद माशारदा मुस्कुराई और कहा पुत्र तुम्हें सौभागी की प्राप्टी हो मेरा आशिरवाद सदा तुम्हारे साथ है तब विवेका नंद ने कहा हे मा क्या मेरे चाकू उठाने और आपके आशिरवाद देने के बीच में कोई संबंध है तब माँ ने कहा हाँ मैं ये देखना चाहती थी कि तुम चाकू को कैसे मुझे देते हो तुम चाकू का धार वाला हिस्सा पकड़ते हो या उसका लकड़ी वाला हिस्सा तुमने चाकू की धार को पकड़ा और लकड़ी वाला हिस्सा मुझे दिया जहां तक मैं समझती हूँ ज़्यादा तर लोग ऐसा नहीं करते तुमने इस बात का खयाल रखा कहीं मेरे हाथ न कट जाए जब तुम दूसरों के दर्द पीड़ा के प्रती इतने सम्वेधन शील हो तो तुम्हारे रास्ते में कोई अर्चन नहीं आएगी एक वेक्ति जो खुद की सुविधा से ज़्यादा दूसरों की पीड़ा की परवाह करता है वो हमेशा सुखी और सम्वेध बना रहता है दोस्तों इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि केवल हमें अपने हितों की ध्यान रखने की बजाए दूसरों को हितों के विश्य में भी सोचना चाहिए दूसरों की तकलीफों के प्रति भी सम्वेधन शील होना चाहिए तब ही हम एक खुबसूरत विश्य बना पाएंगे आपको ये कहानी कैसी लगी? मुझे जुरूर बताएं और इस तरह की और कहानियों के साथ वहाँ जिन्दगी में मैं आपके सामने हाजिर होता रहूंगा आपका दोस्त आपका गाइड ओजांक नमस्कार वाँ जिन्दगी एक नई पहन